दोस्तों, इस वीडियो में हम ICICI bank coral credit card के बारे में डिस्कशन करेंगे। अब ICICI Bank के दो ऐसे क्रेडिट कार्ड्स हैं, जिसमें पहला क्रेडिट कार्ड है ICICI Bank का coral credit card और दूसरा क्रेडिट कार्ड है ICICI Bank का प्लेटिनम क्रेडिट कार्ड। ये दोनों ऐसे क्रेडिट कार्ड हैं जो आपको बहुत आसानी से मिल जाते हैं। भले ही आपका सिबिल स्कोर अगर बहुत ज्यादा खराब भी है ना, मान के चलो आपने भयंकर से भयंकर डिफॉल्ट भी कर रखा है, उस केस में बैंक आपको क्या कहेगा कि भाई एफडी के अगेंस्ट में क्रेडिट कार्ड ले लो। अगर आपका सिबिल स्कोर बहुत भयंकर से भयंकर भी खराब है ना, तो भी मतलब ऐसा नहीं होता कि बैंक, अगर आपका सिबिल स्कोर बहुत भयंकर खराब है तो बैंक ये बोलता है कि आप एफडी के अगेंस्ट ही क्रेडिट कार्ड ले सकते हो। और उस केस में ये नहीं होता कि एफडी के अगेंस्ट आप कोई भी क्रेडिट कार्ड ले सकते हो। अगर आपका बुरे से बुरा सिबिल स्कोर है और बैंक आपको बोल रहा है कि आपको क्रेडिट कार्ड हम दे तो देंगे लेकिन एफडी के अगेंस्ट ही देंगे ना, तो उस केस में भी ये दो ही ऑप्शंस आपको दिखाएगा। या तो वो आपको दिखाएगा ICICI Bank का coral credit card या फिर वो आपको दिखाएगा ICICI Bank का प्लेटिनम क्रेडिट कार्ड। मतलब यही दो ऑप्शन दिखाएगा कि आप ICICI Bank के यही दो क्रेडिट कार्ड्स ले सकते हो। अगर मान के चलो कि आपका सिबिल स्कोर थोड़ा बहुत खराब है या कभी आपका सिबिल स्कोर जनरेट ही नहीं हुआ, तो उस केस में भी मान लो एफडी नहीं करानी पड़ेगी, ये बात ठीक है कि आपको क्रेडिट कार्ड मिलने के चांसेस हैं, लेकिन उस केस में भी सबसे ज्यादा चांसेस आपको यही दो क्रेडिट कार्ड मिलने के ICICI Bank के, या तो ICICI Bank का coral credit card या फिर ICICI Bank का प्लेटिनम क्रेडिट कार्ड। और अगर आप पहली बार कोई क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई कर रहे हो और ICICI Bank का क्रेडिट कार्ड चाहते हो तो उस केस में भी कोरल या प्लेटिनम के ही चांसेस हैं कि आपको मिल जाएगा। बाकी अगर आप ये सोचो कि मैं सीधा आईसीआईसीआई का अमेजॉन वाला क्रेडिट कार्ड अप्लाई कर दूं, तो उस केस में चांसेस ये हैं कि मतलब काफी बार ना वो रिजेक्ट कर देता है, क्योंकि उसमें क्या है एडवांटेजेस बहुत ज्यादा है। अगर मैं आईसीआईसीआई अमेजॉन की बात करूं तो सीधा पांच परसेंट का मेरे को कैशबैक मिलता है अमेजॉन पे शॉपिंग करने पर, तो पता है कि बहुत एडवांटेज है कस्टमर को, तो काफी बार बैंक उसे रिजेक्ट कर देता है। लेकिन प्लेटिनम और कोरल बहुत बेसिक से कार्ड है ICICI Bank के। अगर आपको एक बार सिबिल स्कोर जनरेट करना है या एक बार के लिए आप चाहते हो कि मेरे को क्रेडिट कार्ड जैसे तैसे मिल जाए, एक बार सिबिल स्कोर जनरेट हो गया फिर उसके बाद कोई भी क्रेडिट कार्ड, कोई भी बैंक आपको क्रेडिट कार्ड दे देगा। तो यहां पे सबसे पहले हम इस वीडियो में देखेंगे ICICI Bank का जो ये coral credit card है, पहले हम इसके फीचर्स को देखेंगे, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आईसीआईसीआई का जो प्लेटिनम क्रेडिट कार्ड है वो इससे कैसे अलग है। सब, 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 सबसे पहले ये जो coral credit card है इसकी जो ज्वाइनिंग फीस है ये पांच सौ रुपए है। ऐसे ही एनुअल फीस की अगर मैं बात करूं तो पहले साल कोई भी एनुअल फीस नहीं देनी, उसके बाद सेकंड ईयर से फिर हर साल आपके पांच सौ रुपए कटने शुरू हो जाएंगे। वहीं दूसरी तरफ जो ICICI Bank का प्लेटिनम वाला क्रेडिट कार्ड है वो लाइफ टाइम फ्री है, उसकी आपको ना तो कोई ज्वाइनिंग फीस देनी है ना ही कोई एनुअल फीस देनी है। बाकी अच्छे से कंपैरिजन करो और उसके बाद देखो कौन सा क्रेडिट कार्ड आपके लिए, आप, आपकी नीड के लिए कौन सा क्रेडिट कार्ड ज़्यादा बेटर है। बाकी अप्लाई करने के जो दोनों ही क्रेडिट कार्ड के आईसीआईसीआई के जो लिंक है वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अब सबसे पहले जो हमारा ये coral credit card है ना, ये सबसे पहला बेनिफिट देता है कि अगर आप मूवीज वूवीज देखने के शौकीन हो ना, तो उस केस में सबसे पहला बेनिफिट ये बोलता है कि आपको पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। लेकिन शर्त यह है कि कम से कम आपको दो मूवी की टिकट बुक करना जरूरी है। और उसमें भी अगर पहला बेनिफिट तो यह है कि बुक माई शो पे ही मिलेगा। अब बुक माई शो की आप ऐप डाउनलोड करोगे, वहां से मूवी की टिकट बुक करोगे, कम से कम दो टिकटें बुक करना जरूरी है। जितने की भी टिकट बुक होएगी उस पर पच्चीस परसेंट का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। टर्म्स एंड कंडीशन ये है कि ज्यादा से ज्यादा डिस्काउंट आपको सौ रुपए का, सौ रुपए का मिलेगा। जैसे मान के चलो कि अगर आपने दो सौ रुपए की एक टिकट है तो दो दो टिकटें बुक कर दी चार सौ रुपए की, तो चार सौ का पच्चीस परसेंट यानी सौ, तो सौ रुपए का आपको डिस्काउंट मिल गया। लेकिन यही अगर मान के चलो आपकी ढाई सौ ढाई सौ रुपए की एक टिकट है, तो ज़्यादा से ज़्यादा टिक, तो टिकट कितने की बुक हो रही है, पाँच सौ की। अब पच्चीस परसेंट जो आ, क्या बोलते हैं पाँच सौ रुपए का हो गया एक सौ पच्चीस रुपए, लेकिन इस केस में मैक्सिमम डिस्काउंट आपको मिलेगा सौ रुपए का। अब ये ऑफर बुक माई शो पे भी वैलिड है और महीने में आप ज़्यादा से ज़्यादा दो बार ये बेनिफिट को ले सकते हो, यानी दो बार आप दो मूवीज की टिकट देख सकते हो, तो आपको दोनों बार सौ सौ रुपए का मैक्सिमम कैशबैक मिल जाएगा। लेकिन आप सोचो कि महीने में तीसरी मूवी देख रहे हो तो उसमें आपको कैशबैक नहीं मिलेगा, फिर अगले महीने आपको कैशबैक मिलेगा। हर महीने दो बार इसका बेनिफिट आप उठा सकते हो और बुक माई शो पे भी उठा सकते हो और दूसरा आइनॉक्स पे भी उठा सकते हो। तो आप आइनॉक्स की ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो, बुक माई शो की भी ऐप डाउनलोड कर सकते हो। तो ऐसा कर सकते हो कि एक शो बुक माई शो से कर लेना और एक शो जो है आइनॉक्स पे कर लेना। तो ये हो गया आपका पहला बेनिफिट मूवीज से रिलेटेड, ठीक है। उसके बाद अगला बेनिफिट जो coral credit card, पहले हम कोरल coral credit card को डिस्कस कर रहे हैं, बाद में इसको फिर हम कंपेयर कर लेंगे आसानी से दो मिनट में प्लेटिनम वाले क्रेडिट कार्ड से, ठीक है जी। दूसरा बेनिफिट है कि एयरपोर्ट के लॉन्चेस का एक्सेस मिलेगा। तो ICICI Bank के जितने भी एयरपोर्ट्स के साथ टाई अप है उसके जो लॉन्चेस हैं उसका एक्सेस आपको मिलेगा। लेकिन इसकी शर्त क्या है कि एक क्वार्टर में यानी तिमाही में एक बार ही आप एयरपोर्ट लॉन्च का एक्सेस उठा सकते हो। यानी कहने का मतलब ये नहीं कह सकते कि पहला क्वार्टर चल रहा है यानी जनवरी फरवरी, चलो अप्रैल, जनवरी फरवरी मार्च, अप्रैल मई जून, मान लो अप्रैल मई जून वाला क्वार्टर चल रहा है, इसमें आपने एक बार एयरपोर्ट लॉन्च का एक्सेस यूज कर लिया तो इस इस क्वार्टर में दोबारा नहीं कर सकते, एक क्वार्टर में एक ही बार कर सकते हो। शर्त यह है कि पिछले क्वार्टर में कम से कम आपने पांच हजार का खर्चा किया होना चाहिए। यानी अगर मान लो जनवरी फरवरी मार्च वाले क्वार्टर में अगर आपने पांच हजार रुपये का अपने क्रेडिट कार्ड से खर्चा किया है तो ही अगले क्वार्टर में यानी अप्रैल मई और जून वाले क्वार्टर में आप एक बार एयरपोर्ट लॉन्च का एक्सेस यूज कर सकते हो। ऐसे ही अप्रैल मई जून में अगर आप पाँच हज़ार का खर्चा करोगे तभी अगले वाले तिमाही में आप एक बार एयरपोर्ट लॉन्च का एक्सेस यूज कर सकते हो, ठीक है जी। अच्छा, ये इसका टर्म एंड कंडीशन हो गई और ये एयरपोर्ट लॉन्च का बेनिफिट हो गया। ऐसे ही रेलवे लॉन्च को भी आप तिमाही में यानी हर क्वार्टर में एक बार जो रेलवे लॉन्चेज होते हैं उसका भी एक्सेस आपको मिल जाएगा इस क्रेडिट कार्ड से, ठीक है जी। अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं। अगले हैं रिवॉर्ड पॉइंट बेनिफिट्स, यानी अब ये वाला जो क्रेडिट कार्ड है ये हमें कुछ रिवॉर्ड पॉइंट्स भी देता है। तो ये बोलता है कि अगर आप सौ रुपये का खर्चा करते हो, यानी कहीं पे भी ऑनलाइन आपने सौ रुपये का खर्चा कर दिया तो आपको दो रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे। अब मेरे हिसाब से ये रिवॉर्ड पॉइंट्स बहुत कम है और पेट्रोल वेट्रोल डलवाओगे तो उस पर कोई रिवॉर्ड पॉइंट नहीं मिलेगा, अदरवाइज कहीं पर भी खर्चा करोगे सौ रुपये का तो दो रिवॉर्ड पॉइंट मिलेंगे। अब रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू भी बहुत कम है क्योंकि यहाँ पे एक रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू सिर्फ पच्चीस पैसा है, तो सौ रुपये का खर्चा किया तो सिर्फ पचास पैसे का रिवॉर्ड पॉइंट मिला, तो जीरो पॉइंट फाइव जीरो परसेंट का ही तो सिर्फ मेरे को कैशबैक मिला एक तरह से। तो मैं नहीं कहूँगा कि ये बहुत ज़्यादा है, तो क्योंकि बहुत सारे ऐसे क्रेडिट कार्ड भी हैं जो आज की डेट में इवन रिटेल पे तो एक एक परसेंट का तो कम से कम दे रहे हैं और ऑनलाइन पे तो आप भूल ही जाओ पाँच पाँच छः छः सात सात परसेंट का भी कैशबैक दे रहे हैं। तो रिवॉर्ड पॉइंट्स में मैं नहीं कहूँगा कि ये बहुत ज़्यादा रिवॉर्ड पॉइंट्स है, इसलिए मैंने स्टार्टिंग में आपको कहा कि बड़ा बेसिक सा क्रेडिट कार्ड है कि एक बार के लिए आप अपना सिबिल स्कोर अगर जनरेट करना चाहते हो या पहली बार आप कोई स्टूडेंट हो या ताज़ा ताज़ा आपकी नौकरी लगी है, सिबिल स्कोर जनरेटेड नहीं है या हल्का फुल्का सिबिल स्कोर खराब है, तो उस केस में कोरल वाला जो क्रेडिट कार्ड है वो आपको आसानी से मिल जाएगा, या फिर इससे भी आसानी से मिल जाता है वो जो आईसीआईसीआई का प्लेटिनम क्रेडिट कार्ड है, जो इसके बाद मैं आपको बताऊंगा, वो तो बहुत आसानी से मिल जाता है। तो उन लोगों के लिए मैं ये सजेस्ट करूंगा, अदरवाइज क्रेडिट कार्ड कोई बहुत शानदार फीचर्स के साथ नहीं है ये वाला, इसके अलावा भी बहुत सारे क्रेडिट कार्ड्स हैं, ठीक है जी। अच्छा, इसके बाद माइलस्टोन बेनिफिट ये बोलता है कि अगर आप पूरे साल भर में दो लाख रुपए का खर्चा करते हो तो आपको दो हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे। यानी पूरे साल में अगर आपने दो लाख का खर्चा कर दिया तो दो हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट्स, एक रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू पच्चीस पैसे के बराबर है, तो यानी एक तरह से आपको पाँच सौ रुपये का कैशबैक मिल गया अगर आपने साल भर में दो लाख रुपए का खर्चा किया। ऐसे ही अगर आप साल भर में एक लाख का खर्चा करते हो तो उस केस में आपको एक हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे, तो यानी एक तरह से ढाई सौ रुपये का आपका कैशबैक हो गया, क्योंकि एक रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू पच्चीस पैसे के बराबर। इसकी एक टर्म एंड कंडीशन ये है कि इस क्रेडिट कार्ड से पूरे साल भर में, पूरे, हाँ, पूरे साल भर में आप दस हज़ार रुपये, सॉरी, पूरे साल भर में आप दस हज़ार से ज़्यादा रिवॉर्ड पॉइंट्स अर्न नहीं कर सकते। इसकी एक टर्म एंड कंडीशन है, इसका एक बैरियर है, ठीक है। तो पूरे साल भर में आप दस हज़ार ही मैक्सिमम रिवॉर्ड पॉइंट्स अर्न कर सकते हो। बाकी फीस मैंने आपको बता दी इसकी कि ज्वाइनिंग फीस पाँच सौ रुपये है, ऐसे ही एनुअल फीस पहले साल की फ्री है और सेकंड ईयर से फिर पाँच सौ रुपये लगना शुरू हो जाएगी। एक है फ्यूल सरचार्ज वेवर, ये कोई ऐसा नहीं है कि बड़ा अच्छा फीचर है, मतलब ये हर क्रेडिट कार्ड में ही मिल जाता है, मतलब कोई ऐसा कोई क्रेडिट कार्ड नहीं होगा जो फ्यूल सरचार्ज वेवर नहीं देता होगा। तो वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर मिल जाएगा। और इसकी टर्म एंड कंडीशन ये है कि सिर्फ और सिर्फ एचपीसीएल का अगर पेट्रोल पंप है और एचपीसीएल के पेट्रोल पंप पे ही, मतलब आप ऐसा नहीं है कि आप इंडियन ऑयल के पेट्रोल पंप पे चले गए वहाँ पे फ्यूल सरचार्ज का वेवर नहीं मिलेगा। इस क्रेडिट कार्ड से सिर्फ एचपीसीएल के पेट्रोल पंप पे ही वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर मिलेगा। और दूसरी शर्त यह है कि उस एचपीसीएल के पेट्रोल पंप पे भी जो पोज मशीन है जिसमें आप क्रेडिट कार्ड इंसर्ट करके पेमेंट करोगे, वो पोज मशीन भी आईसीआईसीआई बैंक की होनी चाहिए। पता लगे वो पेट्रोल पंप तो एचपीसीएल का है, वहाँ पोज मशीन जो उसके हाथ में है वो एचडीएफसी बैंक की है और आपने क्रेडिट कार्ड स्वाइप कर दिया तो सौ रुपये का तेल डलाने पे फिर एक रुपये का सरचार्ज लगेगा, यानी सौ रुपये का तेल डलवाने पे एक सौ एक रुपये की पेमेंट करनी पड़ेगी। तो देख लेना कि पोज मशीन आईसीआईसीआई, क्योंकि उनके पास होती है, अगर वो एचडीएफसी की ले आए तो बोलना भाई आईसीआईसीआई वाली मशीन से पेमेंट ले ले, ताकि वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर आपको मिल सके। इसके अलावा जो भी इनके पार्टनर रेस्टोरेंट्स है वहाँ अप टू पंद्रह परसेंट का रेस्टोरेंट्स पे जो डिस्काउंट है वो आपको मिल जाएगा। और एक एक्सीडेंट इंश्योरेंस है कि अगर इन केस कोई दुर्घटना हो जाती है, एक्सीडेंट हो जाता है, तो उस केस में जो भी खर्चा वर्चा बैठेगा तो दो लाख रुपए तक का आपको एक्सीडेंट इंश्योरेंस मिल जाएगा, ठीक है। तो ये एक ओवरऑल फीचर थे आईसीआईसीआई बैंक के कोरल वाले क्रेडिट कार्ड के। इसके बाद जो अगला क्रेडिट कार्ड हम डिस्कस कर रहे हैं वो है आईसीआईसीआई का प्लेटिनम क्रेडिट कार्ड। इस क्रेडिट कार्ड की आप ये मान के चलो कि कोई खास फीचर्स हैं ही नहीं, बड़ा बेसिक सा कार्ड है ये। बस ये लगा लो कि आपके पास एक ब्रांड है आईसीआईसीआई बैंक का, उसका क्रेडिट कार्ड आपके पास आ गया। कई बार हम अमेजोन पे जाते हैं, फ्लिपकार्ट पे जाते हैं, तो वहाँ लिखा होता है, मान लो कोई फ़ोन खरीद रहा हूँ मैं, उसके नीचे लिखा होता है कि अगर आपके पास, जैसे अभी हाल फिलहाल मेरे क्रेडिट कार्ड से किसी ने मोबाइल फ़ोन खरीदा था, ठीक है, तो पंद्रह हज़ार रुपये का फ़ोन था, तो उस पर लिखा हुआ था कि पंद्रह सौ रुपये का आपको कैशबैक मिल जाएगा अगर आपके पास आईसीआईसीआई बैंक का क्रेडिट कार्ड है। तो अब मेरे पास उस टाइम प्लेटिनम वाला क्रेडिट कार्ड था, ठीक है जी, तो मेरे क्रेडिट कार्ड को यूज़ करके सामने वाले बंदे ने जो है मोबाइल फ़ोन परचेज कर लिया। तो अब मेरे को पता है प्लेटिनम क्रेडिट कार्ड के कोई फीचर नहीं है, कोई रिवॉर्ड पॉइंट नहीं मिलते, ठीक है, लेकिन सामने वाले को बस ये बेनिफिट होगा कि अमेजोन ऑफर दे रहा है कि अगर आपके पास आईसीआईसीआई बैंक का कोई भी क्रेडिट कार्ड है तो आपको जो है पंद्रह सौ रुपये का बेनिफिट मिल जाएगा, समथिंग समथिंग इतने परचेज पे ऐसा कुछ था, ठीक है। तो उसको पंद्रह सौ रुपये का बेनिफिट मिल गया एक तरह से। तो आईसीआईसीआई का बस एक ब्रांड आपके साथ आ जाएगा। कई बार ऑनलाइन हम शॉपिंग करते हैं, वहाँ लिखा होता है आईसीआईसीआई का जो क्रेडिट कार्ड है ऐसा ऐसा। अच्छा, इसके अलावा बस इसकी कोई भी ज्वाइनिंग फीस नहीं है, कोई भी एनुअल फीस नहीं है। इसके अलावा रिवॉर्ड पॉइंट्स की अगर मैं बात करूँ तो सिर्फ वही रिवॉर्ड पॉइंट्स है कि सौ रुपये का खर्चा करने पर दो रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे, जैसे कोरल में मिल रहे थे वही चीज़ है। सौ रुपये का खर्चा करने पे दो रिवॉर्ड पॉइंट मिलेंगे, वही बात होगी कि पचास पैसे के बराबर हो गए दो रिवॉर्ड पॉइंट्स, तो वही zero point five zero percent का हमें कैशबैक मिल रहा है। अगर मैं इसके अलावा खर्चा करता हूँ, जैसे मान लो ये तो मेरे को हर जगह जहाँ पे भी खर्चा करूंगा तो दो रिवॉर्ड पॉइंट मिल जाएंगे सौ रुपये का खर्चा करने पे, लेकिन अगर मैं इंश्योरेंस या यूटिलिटी बिल के लिए खर्चा करूंगा तो उस केस में सौ रुपये का खर्चा करने पर मुझे सिर्फ और सिर्फ वन रिवॉर्ड पॉइंट मिलेगा। तो मतलब कहने का मतलब सौ रुपये का खर्चा करा, मान लो यूटिलिटी में कोई भी बिल, बिजली का बिल भर दिया, पानी का बिल भर दिया, तो इस केस में सौ रुपये का खर्चा करने पर सिर्फ zero point two five percent का ही कैशबैक मिलेगा, ठीक है जी। तो ये सारी की सारी चीज़ें थी। बाकी इसके अंदर वही फ्यूल सरचार्ज वेवर मिल जाएगा अगर आपकी जो ट्रांजैक्शन है वो चार हज़ार से नीचे है तो, ठीक है। बाकी पार्टनर रेस्टोरेंट्स हैं उस पर अप टू पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो बस यही बात है। प्लेटिनम वाले में सिर्फ एक ही बेनिफिट है कि आपको रिवॉर्ड पॉइंट पे मतलब सौ रुपये का खर्चा करने पे दो रिवॉर्ड पॉइंट मिल रहे हैं। कोरल के अंदर क्या है, ये वाला तो बेनिफिट है ही है सौ रुपये का खर्चा करने पे दो रिवॉर्ड पॉइंट वाला। इसके अलावा बुक माई शो आइनॉक्स पे आपको मूवी टिकट्स का बेनिफिट मिल जाता है, एयरपोर्ट और रेलवे लॉन्च का एक्सेस मिल जाता है, और माइलस्टोन बेनिफिट मिल जाते हैं कि साल भर में अगर आपने दो लाख का खर्चा किया, साल भर में एक लाख का खर्चा किया, तो उस केस में भी आपको कुछ वो बेनिफिट मिल रहा है। फ़र्क बस ये है कि प्लेटिनम वाला लाइफ टाइम फ्री है, कोई चक्कर नहीं है, कुछ नहीं है, बस फ्री में आपको मिल जाएगा। और कोरल वाला जो है उसके अंदर आपको पाँच सौ रुपये साल के देने होंगे, यानी ज्वाइनिंग फीस पाँच सौ देनी होगी। और एनुअल फीस की बात करें तो पहले साल की फ्री है, दूसरे साल की पाँच सौ रुपये है। बात एक ही बराबर पड़ती है, क्योंकि coral credit card से आप साल भर में पाँच सौ रुपये तो आराम से बचा ही लोगे एक्स्ट्रा प्लेटिनम के कंपैरेटिवली, पाँच सौ से भी ज़्यादा ही बचा लोगे। तो अब आपकी आप हर किसी की अपनी अपनी सोच है कि किसी को बस ये है कि फ्री में एक क्रेडिट कार्ड मिल जाए, कोई पैसे वैसे ना देने हो, सिबिल स्कोर जनरेट हो जाए, तो वो प्लेटिनम वाले के लिए अप्लाई कर सकता है। बाकी फीचर्स मैंने आपको दोनों के बता दी, बाकी दोनों का अप्लाई करने का लिंक भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। अभी के लिए this is the end of the video. Thanks for listening and thank you all.